तो गाईज कैसे हो आप सभी आप सभी का वेलकम है मेरी यूटूब चैनल पर तो जैसा कि आप सभी को थमनिल देकर पता चल गया कि इस वीडियो का टॉपिक क्या होने वाला है तो प्रेंज इस वीडियो में मैं एक प्रोडेक्ट का रिवियू अन्बोक्सिंग करने वाला कि भाई ये product कैसा होने वाला है और आपको इसमें कैसे क्या features देखने को मिल जाएंगे like कितने सारे best और कितने सारे bad features आपको इस product में देखने को मिल जाएंगे और ये आपको buy करना चाहिए कि नहीं buy करना चाहिए तो भाई आपका हर एक doubt इस वीडियो में clear हो जाएगा अगर आप एक best product buy करना चाहते हो जो आप काफी long time use करो जिसको लेकर आपको future में कैसी भी किसी भी तरह की problem को face ना करना पड़े तो please भाई वीडियो को complete watch करना one minute लगेगा कोई भी वीडियो को script मत करना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe और साथ में बेल आइकन को फ्रेस जरूर करना कोई भी ignore मत करना so friends वीडियो को start करते हैं और देखते हैं कि ये product आप सभी के लिए कैसा होने वाला है so friends इस वीडियो में मैं इस home theater speaker का review unboxing करने वाला हूँ जिसका look like आपको बिल्गुल suitcase जैसा देखने को मिल जाता है तो ये कैसा क्या होने माला है कैसा क्या आपको इसमें features देखने को मिल जाएंगे और इसका voice का output कैसा क्या होगा आवाँज में कितनी ध्मक कोगी कितना बैस होगा कितनी घूंज होगी और ये आपको buy करना चाहिए कि नहीं buy करना चाहिए तो आपका हर एक doubt इस वीडियो में clear हो जाएगा तो please buy वीडियो को complete watch करना और अगर आप channel पे नए हो तो subscribe ज़रूर करना कोई भी ignore मत करना because friends मैं एक नया यूटूबर हूँ तो मेरा थोड़ा सा channel ग्रो हो जाए उसके बाद मैं खुद product को buy करके real review, real unboxing करना start कर दूँगा तो friends आप सभी का support चाहिए so please भाई कोई भी ignore मत करना channel को subscribe ज़रू करना बिल्कुल free में भाई एक दूसरे का support करना काफी important है hope आप सभी लोग समझते हो so please भाई support ज़रू करना तो आपको देखने को मिला इसमें आपको बहुत सी की देखने को मिल जाती है best triple equalizer और भी बहुत सारी की देखने को मिल जाती है USB memory card यह आप card भी लगा सकते हो आप remote control के तूँ control भी कर सकते हो wireless mic का भी आप इसमें यूज कर सकते हो ओके और आपको battery इसी में inbuilt set देखने को मिल जाती है जिसका battery backup भी काफी अच्छा होने वाला है और इसमें आप mic का भी यूज कर सकते हो भी wireless तो भाई काफी best होने होने वाला है इसमें features भी आपको कपी अच्छी का से देखने को मिल जाते हैं और अगर आप दूस अलग से एक और speakers में एड़ करना करना चाहते हो भी आप कर सकते हो तो बात करते हैं इसके मोडल एम की कि भाई इसका मोडल एम क्या होने वाला है इसका मोडल एम है साथ वार्ट का इसका पावर का आउटपूट होने वाला है तो आवाज में धमक बैस गुंज भी होने वाला है तो काफी बेश्ट होने वाला है बात करें MRP की तो 10,999 रुपय का यह आपको देखने को मिल जाता है जो बाइस की मीडियम MRP है और बहुत ही हाई MRP नहीं है आप मिडियल क्लास फैमली से ब्लों करते हो तो आपके लिए इसको भाई करना थोड़ा सा कॉंप्लेक्स हो सकता है तो आप क्या कर सकते हो आप आई काल ब्रांड का या फिर ओक्स ब्रांड का भाई कर सकते हो जो आपको 25, 22, 18, 1500 के आस-पास देखने को मिल जाता है बद्व तो आपको ऐसा नहीं देखने को मिलेगा उसके फीचर से लुक सब कुस डिफरेंट होगा भाई ओके तो काफी बेश्ट यह होने वाला है बैटरी आपको इसी में इन विल्ट देखने को मिल जाती है वाइरलेस रेंज 10 मीटर की होने वाली है चार्जिंग टाइम आप इसको भाई गंटे चार्ज करना होगा और इसका बैटरी का बैकप चार गंटे का होने वाला है तो काफी बेश्ट होने वाला भाई और आवाज में काफी धमक बैस गुंज भी होने वाला है तो अगर आप इसको भाई करना चाहते हो तो बिल्कुल डिफरेटली भाई कर सकते हो क कुछ भी allowance करना चाहते हो तो काफी बेश्ट होने वाला है कोई singing करना चाहते हो तो भी तुभी कर सकते हो wireless mic का भी आप इसमें यूज कर सकते हो इकुलाइजर बैस सारे आपको बहुत सकी देखने को मिल जाते हैं भाई तो काफी बेश्ट होने वाला अगर आपका कोई डाउट होता है कि यह बाई करू या कोई दूसरा बाई करू क्या करू क्या ना करू तो आप मुझे कोमेंट कर सकते हो मैं उसका अंसर वहीं पर क्या है